इस बार 29 दिल का रहेगा सावन, 500 बार और 25 से ज़ादा शुब योग रहेंगे इस महीने में हिंदू केलेंडरों का पाचवा महीना यानी 57 मार 6 जुलाई को शुड़ू होने वाला है राशी के जोतीशाचारे पंडित गनेश मिश्र के अनुसार इस बार सावन महीने में 29 दिन ही रहेंगे शुक्ल पक्ष की अस्क्मी तिथी के शै होने के कारण ऐसा होगा इस बार सावन महीने की शुरुआत उतरा शाधा नशत्र और वैदित्त्री योग में होगी लेकिन विरस्पती का अपनी ही राशी धनू में होना शुब है इसका साथी चंद्रमा मकर राशी में रहेगा सावन में 25 से ज़्यादा शुब योग बन रहे हैं इस बार सावन महीने का पहला और आखरी दिन सुमबार ही होगा इस महीने में 5 सुमबार का शुब सैयोग बनने से ये महीना और भी खास होगा सावन का पहला और आखरी दिन सुमबार पंडित मिश्र के अनुसार सावन बहीने की शुरुवार 6 जुलाई को सुमबार से होगी और समापन भी 3 अगर्स तुमबार को होगा इस बार सावन में 5 सुमबार भी आ रहे हैं जो शुब संकेत है ऐसा ही संयोग 3 साल पहले 2017 में बना था पंडित मिश्र बताते हैं कि इस बार सावन महीने में 11 सरवार्थ सिथी, 3 अमरित सिथी और 12 दिन रवी योग रहेंगे इन शुब योगों में की गई भगवान शिव की पूजा में विशेश फल मिलता है पूजा पाठ में शिव जी का विशे करने से आयू धन और स्वास्त में व्रधी होती है सावन की पहली तिथी का उदय सोंबार को पंडित में शुब बताते हैं कि स्रावन क्रिश्न पक्ष पृति पदा की शुरुवार पांच जुलाई रविबार को सुबद 10 बच गर 15 मिनट से होगी जो दूसरे दिन सोंबार को सुबद 9 बच गर 25 मिनट तक रहेगी सोंबार को प्रतिपता उदया तिथी में होने के कारण सावन की शुरुआत सोंबार से ही मानी जाएगी श्रावन महीने में सोंबार 6, 13, 20, 27 जुलाई वत तीन अगस्त को है इस जुलाई को सोंबती वहर्याली अमावस्या है तीन अगस्त को रक्ष वंधन है स्रावन महीने के सोंबार सोंबार 6, 2020, पहला सावन सोंबार व्रत 13, 2020, 22, 27 जुलाई वत तीन अगस्त को रक्ष वार व्रत ऐसे समझे सावन में आने वाले व्रत और पर्वोगे स्थदे पड़ित मिश्र के अनुसार इस बार सावन में पांथ सोंबार परेंगे जिसमें तीन सोंबार क्रिश्न पक्ष और दोर शुक्र पक्ष में होंगे धर्ब व्रतों के इस स्रावन माह में हर सोंबार को व्रत और भगवान शिव्ठी पूजा करने से हर तरह की परिशानिया खत्म हो जाती है और वीमारियों से भी छुटकारा मिल जाता है सावन सोंबार से ही सोला सोंबार व्रत की शुरुवात होती है स्रावन मास में 10 जुलाई को मोनी पंचमी 14 जुलाई को मंगला गौरी व्रत सोला जुलाई को इकाथशी 18 जुलाई को प्रिदूश 20 जुलाई को हर्याली आमवस्या सोमवती आमवस्या 23 जुलाई को हर्याली तीज के साथ ही 25 जुलाई को नाग पंचमी और तीन अगस्तो रक्षा वंधन मनाया जाएगा